CLAT PG के एग्जाम में अब नियरली तीन महीने रह गए हैं और आप सबके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि सर इतने कम टाइम में ये पेपर क्या हम क्रैक कर सकते हैं? तो उसका जवाब है हाँ, ये क्रैक आराम से हो सकता है। और इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे इन डिटेल कि आपको इस पेपर के अंदर कौन से टॉपिक्स, कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, कौन से नहीं पढ़ने हैं, Case Laws कितना क्या कैसे करना है, मॉक पेपर्स कैसे करने हैं, सारी स्ट्रेटजी एकदम day by day step by step आपको मैं बताऊंगा। तो बिना देर के वीडियो को शुरू करते हुए यहाँ पे बात करते हैं कि आपको कैसे तीन महीने के अंदर इस एग्जाम को क्रैक करना है। साथ ही मैं आप लोगों को बहुत ही जरा अपना Sambhav Law की टीम की तरफ से एक बहुत ही हैप्पी इंडिपेंडेंस डे भी विश करना चाहूंगा। अब चलिए बात सबसे पहले यहाँ पे बेसिकली ब्रीफ में ये कर लेते हैं कि पेपर पैटर्न भाई क्या है। यहाँ पे आपका देखिए जो पेपर है ये 120 मार्क्स का पेपर आपका होगा, जिसमें आपको टोटल में दो घंटे मिलेंगे। अगर आप बात करते हो एक मिनट एक क्वेश्चन का आपको बेसिकली मिला, जिसमें कि एक क्वेश्चन अगर आपने सही करा तो आपको वन मार्क मिलेगा, एक क्वेश्चन आपने अगर गलत करा तो zero point two five marks आपके डिडक्ट होंगे। अगर हम लोग रिसेंट सैंपल पेपर जो है उसके हिसाब से देखें तो आपको 12 पैराग्राफ और 10 क्वेश्चंस वाला यहाँ पे क्वेश्चन पेपर मिलने वाला है। और यहाँ पे ईच जो पैराग्राफ होगा उसका साइज यहाँ पे आपका 300 से लेके 500 वर्ड्स का होगा और पैराग्राफ के अंदर कम से कम आपके चार से लेके छह आंसर्स होंगे जो कि आपको मिल सकते हैं ईच पैराग्राफ के अंदर, डिपेंडिंग अपॉन कि सब्जेक्ट कौन सा है, टॉपिक कौन सा है। फिर हम लोग बात करें कि यहाँ पे आपके पास रिमेनिंग टाइम कितना है, कि पेपर पैटर्न तो भाई मैंने समझ लिया कि अब कितना टाइम मुझे लगेगा यहाँ पे पूरी पढ़ाई करने में। तो ये जो वीडियो है ये मैं आपका समझ लीजिए अगस्त के महीने में चौदह या पंद्रह तारीख के आसपास यहाँ पे डाल रहा हूँ। तो आपके पास यहाँ पे एक, दो और तीन सीधा सीधा टाइम आपको दिखाई पड़ रहा है कितना मेरे पास बचा है। और यहाँ पे ये जो रिमेनिंग टाइम है ये आपका बेसिकली प्लानिंग और बाकी चीजों में जाएगा, डेफिनेट सी बात है। तो ऑब्वियसली जब आप यहाँ पे शुरू कर रहे हो तो आपके लिए बेस्ट जो मेरे पास तरीका है वो ये है कि आपको यहाँ पे ये जो 45 डेज मिल रहे हैं ना, इसके अंदर आपको कोशिश करनी है अपना syllabus जो है उसको ठीक ठाक तरीके से खत्म करने की। उसके बाद जो नेक्स्ट आपके 15 डेज है उसमें आपको आपके Case Laws और बाकी चीजों का थोड़ा सा रिवीजन पे और जो मिसलेनियस सब्जेक्ट्स है उस पर काम करना है। और फिर जो बचा हुआ यहाँ पे एक महीना है उसमें आपको अच्छे से मॉक पेपर्स की बढ़िया प्रैक्टिस करनी है और बाकी जो आपका रिवीजन है उसके ऊपर ध्यान देना ताकि आप तीन तारीख तक बढ़िया तैयार हो जाओ। That is the funda, that is the plan जिसके साथ हम लोग जाने वाले हैं। और हम लोग अपनी तैयारी को भी दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे प्रॉपरली। आप सुनिएगा किस तरीके से आपको करना है, because ये जो पार्ट है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये स्ट्रेटजी फॉलो करते हो तो आप इसमें बहुत बढ़िया फिर एग्जाम में सक्सीड करोगे। दैट इज माई बिग यहाँ पे गारंटी। अब शुरू करते हैं सबसे पहले कि आप बेसिकली शुरुआत कैसे करोगे, स्ट्रेटजी होने क्या वाली है। स्ट्रेटजी होने वाली है आपकी स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री की। सबसे पहले ये जो फाउंडेशनल स्टडीज वाला पोर्शन है ना, इसको आपको देना है प्रॉपरली यहाँ पे पैंतालीस दिन, और ये जो केस लॉ वाला पोर्शन है इसको भी आपको पैरेलल में चलाना है। और यहाँ पे ये जो पैंतालीस दिन है यहाँ पे इसको आपको देना है।
यहाँ पे आपको कोशिश ये करनी है सबसे पहले कि आप जो मेन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं उसके फंडामेंटल पोर्शन को अच्छे से पढ़ें और साथ में जो उसके जुड़े हुए Case Laws हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से उनको आप करें। उसके साथ में आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि जब आपके मिसलेनियस सब्जेक्ट्स जब बचते हैं, जो बचे कुछ सब्जेक्ट्स हैं, उनके लिए आप केवल कोशिश ये करिए कि उन सब्जेक्ट्स के जो इंपॉर्टेंट ओवरव्यू है वो आप लेके जो उसके रिसेंट Case Laws है आप उसको पढ़ो तो ज्यादा बेटर रहेगा। उस सब्जेक्ट के अंदर डीप में जाने का कोई तुक नहीं बनता है। और उसके बाद जब आप एक बार ये कर लेते हो तब आप आते हो एमसीक्यूज और कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस में, जिसमें कि आपको लास्ट का आपका एक महीना पूरा पूरा देना है, वन मंथ आपको पूरा देना है। ठीक है, अब हम लोग अगर बात करें ये चीज आपको करनी किस तरीके से है, तो आपको पहले अपने Syllabus को चार भागों में डिवाइड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपकी देखोगे ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव परसेंट जो वो आपका बिजनेस लॉज का है, उसके बाद आपका जो क्रिमिनल लॉ का पोर्शन है वो आपका ट्वेंटी से लेकर थर्टी परसेंट का है, फिर थर्टी से लेकर थर्टी फाइव परसेंट जो पोर्शन है वो Constitutional Law उससे जुड़े हुए जो आपके सब्जेक्ट्स है उसका है, और उसके बाद जो बचा हुआ थर्टी परसेंट है वो आपका ऐसे सब्जेक्ट्स का है जिसको कि हम लोग मिसलेनियस कह सकते हैं, जो कि इन तीनों कैटेगरीज में से किसी में फिट नहीं आता है। तो अपने आपके सहूलियत के हिसाब से, चाहे अगर मान लो आप क्रिमिनल लॉ में अच्छे हो, चाहे बिजनेस लॉ में अच्छे हो, चाहे Constitutional Law में अच्छे हो, पहले उस सब्जेक्ट को खत्म करिए जो कि आपको थोड़ा आता है, और फिर उसके ऊपर जाइए जो कि आपको थोड़ा कम आता है, फिर आप उसको रिवर्स भी कर सकते हो, that is up to you. बस कोशिश ये होनी चाहिए कि आपको 45 डेज है पूरी चीज को निपटा के खत्म करना है, मेजर मेजर पोर्शन को। अब ये बात करना शुरू करते हैं कि मेजर पोर्शन कौन सा है, माइनर पोर्शन कौन सा है, छोड़ना क्या है, पढ़ना क्या है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसके लिए आप सबसे पहले बात करते हो Constitutional Law वाले पार्ट की। तो यहाँ पे आपको सीधे सीधे दिख रहा है कि Constitutional Law, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, ये आपको पूरा करके जाना है। इसके अंदर भी Constitutional Law की मैं अगर बात करूँ या फिर मैं पूरे Syllabus की बात करूँ, तो हम लोगों ने एक पूरा यहाँ पे डिटेल्ड Syllabus यहाँ पे निकाला है अपनी तरफ से Sambhav Law का। आप डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाइए, Syllabus को डाउनलोड करिए और वहां पे हम लोगों ने जो टॉपिक्स डिवाइड करे ना कि Constitutional Law में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ये हैं, उनको जाके डीप में पढ़िए, उनके अंदर दिए हुए Case Laws और बाकी चीजों को अच्छे से करिए। फिर आपके थोड़े से लेस इंपॉर्टेंट जो आपके टॉपिक्स है वो हम लोगों ने दिए हैं, उनके अंदर भी जाइए, उनके अंदर भी बेयर एक्ट करिए, थोड़ा सा केसेस करिए, लेकिन उतना डिटेल मत करिए। और उसके बाद लास्ट में जो लीस्ट इंपॉर्टेंट है उसका आप केवल बेयर एक्ट और बेसिकली जो बेयर प्रोविजन होता है वो पढ़ लोगे, आपका काम यहाँ पे हो जाएगा। That is the way it should go. हम लोगों ने Syllabus के हिसाब से दिया हुआ, आप देख सकते हो। तो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की जैसे मैं बात कर रहा था, तो यहाँ पे पार्ट थ्री पार्ट आपके जो बाकी के एग्जीक्यूटिव जुडिशरी और वो वाले पार्ट है वो आपको अच्छे से करने हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंदर भी जो मेन मेन पोर्शन उसको आपको करना है वो कर लीजिए। उसके बाद जो ये बचा हुआ पोर्शन है ना, चाहे आप बात करते हो लेबर लॉ की, एनवायरमेंट लॉ की, आर्बिट्रेशन एक्ट की या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट की, इनका आपको क्या करना है, आपको केवल इसका ओवरव्यू लेना है। ओवरव्यू का मतलब क्या है कि आप गए, जैसे आपने मान लो खोल लिया फैक्ट्रीज एक्ट, फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर जाओ, डेफिनेशन क्लॉज देख लो क्या है, उसके अलावा जो पावर्स दी हुई है वो देख लो, क्या क्या यहाँ पे कंसेप्ट है जो इंपॉर्टेंट है वो देख लो, हट जाओ वहां से, थोड़े से केसेस देख लिए, हट गया वहां से। एक आप एक्ट बैठोगे आधे दिन में पूरा एक्ट तैयार हो जाएगा, ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। तो जो मैं रेकमेंड करूंगा कितना टाइम आपको देना है, तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को मेरे हिसाब से कम से कम आपको पांच से लेकर छह दिन देने चाहिए, पहली चीज। और उसके बाद ये सब आपका जितना भी पोर्शन है ना इधर उधर का, इसको आपको जो 45 डेज का विंडो है उसके अंदर ना रख के लास्ट के जो आपके 15 डेज है उसमें आपको करना है, ये ध्यान रखिएगा। बिकॉज ये जो पोर्शन है जिसकी मैं बता रहा हूँ 45 दिन वाला ये पोर्शन, इसमें से आपका 90 परसेंट पेपर आएगा 80 से 90 परसेंट पेपर। तो अगर आप इसको अच्छे से करते हो तो बाकी जो आप पोर्शन करोगे वो उतना डिफरेंस मेक नहीं करेगा जितना ये पोर्शन डिफरेंस मेक करेगा। इसीलिए यहाँ पे कोशिश ये है कि जो ये वाला पोर्शन है इसके अंदर आप बस ओवरव्यू ले लो, दो तीन दिन चार दिन मैक्स मैक्स ले लो यार, और इस पोर्शन को खत्म करो। इसके अंदर भी जो इसके इंपॉर्टेंट Case Laws ना जो आपके रिसेंट में आ रहे हैं उनके ऊपर ज्यादा फोकस दो। जो ये सब्जेक्ट्स है इनके बेयर एक्ट्स के अंदर जाओ, बेयर एक्ट्स के अंदर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके प्रोविजंस है वो देख लिया, एक ओवरव्यू समरी टाइप का देख लिया, उससे ज्यादा यहाँ पे करने की अब जरूरत नहीं, because time भी अब उतना बचा नहीं, तो आपको टाइम को बहुत ही आराम से बहुत ही सोच समझ के यहाँ पे यूटिलाइज करना है। इसके अलावा अगर मान लो आपको ये सारा का सारा जो Preparation का पूरा चीज है ये थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है और आपको ये चाहिए कि भाई मुझे एक जगह पे कहीं पे पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल ना मिल जाए, तो आप आ जाइए भाई हमारे साथ Champions Preparation Course में। अगर आप फिफ्टींथ अगस्त को मान लो वीडियो देख रहे हो तो आपको ये पूरा कोर्स है ये सीधे सीधे फोर एट नाइन नाइन में बढ़िया आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे हम लोगों ने सारे सब्जेक्ट पढ़ा के रखे हुए हैं, सेवेंटी मॉक पेपर्स के साथ fifty subject wise mock papers दिए हुए हैं पूरे के पूरे, along with that recent landmark cases के वीडियो लेक्चर्स, स्टडी मटेरियल सब कुछ दिया हुआ है। आपको आना है आप आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लो आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसको कि यार आपकी तैयारी बेसिकली फाउंडेशन की हो चुकी है, लेकिन आपको चाहिए कि बढ़िया एक मॉक टेस्ट सीरीज हो, साथ में Case Laws का मेरा सरदर्द है वो पूरा हो जाए, तो उसके लिए आप आ सकते हो हमारे mock test series plus case law summary वाले कोर्स के अंदर में। यहाँ पर ये जो कोर्स है ये आपका सीधे सीधे टू ट्रिपल नाइन में आपको मिलेगा, बढ़िया एकदम। इसके अंदर आपका मॉक पेपर्स के साथ लैंडमार्क केस लॉ समरीज और सब कुछ हम लोगों ने कवर करके रखा हुआ है। तो अगर आपको एनरोल करना है डेफिनेटली यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पे बिजनेस लॉ वाले पोर्शन के अंदर, तो यहाँ पे देखिए मैंने इंपॉर्टेंट आपके लिए मार्क क्या किया है कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपको बहुत ही अच्छे से करना है, इसको छोड़ने की गलती बिल्कुल मत करिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका बेयर एक्ट है, पूरा पूरा करना है। पार्ट ए और पार्ट बी जो उसके अंदर वन से लेकर सेवेंटी फाइव उसके आगे जो पूरा दिया है वो पूरा अच्छे से करिए। उसके बाद पार्टनरशिप एक्ट और स्पेसिफिक लीफ एक्ट, इसको ऊपर ऊपर से ओवरव्यू केवल लीजिए, ज्यादा डीप में नहीं जाने की जरूरत है। इंडियन कंपनीज एक्ट हो गया, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट हो गया, इसको पूरे को अच्छे से करना है, अच्छे से मतलब in the sense of Indian Companies Act के अंदर ये नहीं है कि बेयर एक्ट उठा के पूरा पूरा सेक्शन देख रहे हो, नहीं, केवल जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं कि भाई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होता है, मीटिंग्स क्या होती हैं, टाइप्स ऑफ कंपनीज क्या है, किस तरीके के आपके शेयर्स है, डिबेंचर्स है, वो सब चीजें क्या है, वो सब देखो। बेयर एक्ट के अंदर डीप मत जाओ, केवल ऊपर ऊपर से पढ़ो बस। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के साथ भी सेम चीज है, ऊपर ऊपर से देखो, ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं। एक एक सेल के अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, किस टाइप का है, क्या है, कैसे है, क्यों है, उतनी लंबी आपको राम कहानी आपको यहाँ पे नहीं पूछा जाएगा, डीप पे मत जाओ, ऊपर ऊपर से देख लो, काम आपका हो जाएगा। सेम चीज यहाँ पे टैक्स लॉ के साथ भी है। टैक्स लॉ के अंदर मेन आपका इनकम टैक्स एक्ट जो है आपका, इसमें हेड्स ऑफ इनकम हो गया, कितने आपके जो बेसिकली रेजिडेंशियल स्टेटस क्या हो गया, बाकी जो टॉपिक्स हो गए उनको देखिए ऊपर ऊपर से ओवरव्यू लेके खत्म करो। और उसके बाद आपका कस्टम्स एक्ट और goods goods and services act, इसको भी थोड़ा सा एक बार आप लोग देख लेना, इसको खास करके Constitutional Law के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पड़ेगा। इसके बाद आपका सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट भी हो गया, इसका भी आप अपना जो इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो आपको एलएलबी में पढ़ाए जाते हैं वो देख लीजिए, ओवरव्यू ले लीजिए, काम हो जाएगा। इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड के लिए मैं कहूंगा कि आपको बेयर एक्ट थोड़ा सा खोल के सीआईपीआर प्रोसेस थोड़ा सा समझ लीजिए, आपके क्रेडिटर्स कौन होते हैं, उनका क्या क्या रेंज होती है, टाइप्स होते हैं, वो थोड़ा सा देख लीजिए, काम आपका हो जाएगा।
सेम चीज़ एनआई एक्ट के साथ है, सेम चीज़ सीपीए के साथ, मोटर व्हीकल और कंपटीशन एक्ट 2002 सबके साथ यही है कि ओवरव्यू लेना, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने, जरा टाइम नहीं लगाना है। तो जो मैंने यहाँ पे लाल मार्क किया है उसको आपको 45 डे वाला जो विंडो है उसमें आपको करना है। मैंने कहा आपको Constitutional Law के लिए कि पाँच से छह दिन में करो, तो आपको यहाँ पे सेम चीज यहाँ वाला जो Business Law वाला पोर्शन है उसके लिए आप एक एक्स्ट्रा काम करिए कि दस से लेकर बारह दिन ले लीजिए, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, कोई आपको यहाँ पे आत्मग्लानि, कोई वो कुछ भाई सोचने की जरूरत नहीं है। आराम से अपना दस बारह दिन लेके इसको करिए, contract, company, transfer of property, tax वगैरह ये सब पूरा इसको आराम से करिए। और फिर जो लास्ट के आपके बचे हुए दिन है ना, आपके लास्ट के, उनके अंदर जो लास्ट के पंद्रह दिन है उनके अंदर बाकी चीजों को अपना करिएगा, जैसे भी आपको सूट करता है आप उसको पढ़ सकते हो कि कॉन्ट्रैक्ट को मान लो मिला के पढ़ना है तो वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद मैं बात करूँ Criminal Law के अंदर तो सेम है भाई, यहाँ पे भी आईपीसी सीआरपीसी एविडेंस आपको वही जो पैंतालीस दिन है उसमें करना है, तो आप इसको पाँच से छह दिन दीजिए, आराम से आपका हो जाएगा। और उसके बाद ये जितने एक्ट्स हैं इनका अंदर बस बेसिक जो आपका ओवरव्यू है वो लीजिए, और उसके साथ में जो आपके इंपॉर्टेंट Case Laws इसके साथ रिसेंट वाले आ रहे हैं उनको देख लीजिए, काम हो जाना चाहिए। और उसके बाद जब ये अदर वाली पोर्शन आती है ना, अब इसमें थोड़ा सा यहाँ पे मामला ट्विस्ट होता है, चेंज होता है, ध्यान से देखिए। इंटरनेशनल लॉ आपको चार से पांच दिन देने हैं, चार से पांच दिन या छह दिन आप दे दो, कोई दिक्कत नहीं। ज्यूरिस्प्रूडेंस चार से पांच दिन अपना दो। फिर family law, Muslim law, Hindu law, सबका आपको ये जो चार है इनको आपको प्रॉपरली करना है, इनको ऊपर ऊपर से भी कर लोगे काम आपका चल जाएगा। इसके बाद आईपीआर के अंदर ये चारों के अंदर ऊपर ऊपर से कर लो, काम हो जाएगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट भी कर लीजिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। और लॉ ऑफ टॉर्ट्स भी थोड़ा सा बचा हुआ था, वो मैंने अगर मान लो ऐड ना किया है तो उसको भी आपको यहाँ पे कर लेना है। तो यहाँ पे international law, jurisprudence, Hindu law, Muslim law, इसको पैंतालीस दिन में करिए। लॉ ऑफ टॉर्ट्स को पैंतालीस दिन में करिए, आईपीआर को भी पैंतालीस दिन में करिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके बाद जो मैंने बचे हुए सब्जेक्ट्स थे उनको अपना लास्ट के पंद्रह दिन में करते हुए जो उसके रिलेटेड Case Laws है उनको कर लीजिए। अब इसके बाद हम लोग बात करें कि जो भाई Case Laws है कितने कौन से क्या पढ़ने हैं, कैसे करना है, उसका थोड़ा सा भाई अब शेड्यूल ले लेते हैं। आप ये समझ लीजिए कि आपको जब लैंडमार्क केसेस की बात कर रहा हूं मैं, लैंडमार्क केसेस आपको सौ से लेकर डेढ़ सौ पढ़ने हैं। ये जो आपके केसेस हैं ये आपको कहाँ मिलेंगे, एससी ऑब्जर्वर खोल लीजिए, वहां पे आपको बहुत सारे केसेस मिल जाएंगे। उसके बाद कहाँ मिलेंगे आपको, मिलेंगे यहाँ पे आप खोल लीजिए कौन सी वेबसाइट, अपना गूगल पे, गूगल पे जाके सर्च करिए लैंडमार्क केसेस फॉर दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार सत्रह, और आपको मल्टीपल लिस्ट मिलेगी। मल्टीपल लिस्ट खोल के नोट डाउन करते चलिए, ये बैक टू बैक, और बैक टू बैक नोट करके सौ डेढ़ सौ केस आपको एक पूरी मोटी लिस्ट मिल जाएगी, जिसमें कि आपको जितने भी आपके इंपॉर्टेंट उसके अंदर जो चीजें हैं वो पढ़नी, मैं भी आगे बताऊंगा क्या पढ़ना है। ये हो गया सौ से डेढ़ सौ, ये करिए। उसके बाद ये जो आपका रेंज रहेगा ये आपका दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार तेईस तक का रहेगा। ध्यान रखिए, खास करके दो हज़ार तेईस के केसेस को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अच्छे तरीके से करिएगा, because इस साल बहुत सारे जजमेंट्स आ रहे हैं, इनको करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी तो आप थोड़ा सा ऊपर ऊपर से भी करोगे तो चलेगा।
उसके बाद अगर हम लोग रिसेंट केसेस की बात कर रहे हैं तो भाई आप देखो टाइम थोड़ा सा कम है तो मैं ये कहूँगा कि 2023 के अंदर जो रिसेंट केसेस आ रहे हैं उनके ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान दो। 2022 और 2021 वाले जो केसेस हैं उनके लिए आप थोड़ा सा कोशिश करो, अगर मान लो टाइम नहीं बच रहा तो छोड़ दो, कोई दिक्कत ऐसी खास होगी नहीं। लेकिन अगर करना है तो आप Sambhav Law भी ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो फिर उसके अंदर लाइव लॉ में बैठ के एक एक उसमें जाके करना थोड़ा सा कठिन पड़ेगा। तो अगर आपके पास दोस्त वगैरह कोई है जिन्होंने अगर पहले से नोट्स बना रखे हैं या फिर अगर आप ग्रुप बना के पढ़ाई कर सकते हो तो थोड़ा सा उसका फायदा उठाओ यार, वरना तीन महीने में कर पाना थोड़ा सा कठिन मेरे हिसाब से होगा। अब बात कर लेते हैं कि भाई जो केसेस हैं कौन से हैं, किस टाइप के करने हैं, रेंज मैंने आपको बता दिया, पूरा बता दिया। इसके अंदर सबसे पहले कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के डिसीजन होते हैं उनको तो आपको करना ही करना है। पुट्टा स्वामी टाइप का हो गया, जस्टिस लक्ष्मण राव पाटिल टाइप का हो गया। फिर ऐसे डिसीजन जो कि इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस दे रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए कोविड नाइन्टीन वाला, रजनीश नेहा वाला जिसमें मेंटेनेंस का गाइडलाइंस दिया, इस टाइप के जजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर ऐसे डिसीजन जो कि रिलेटेड है किसी कॉन्ट्रोवर्सी से, उनको आपको देख के चलना है। उसके बाद ऐसे डिसीजंस जिसमें कि किसी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के ऊपर कोई इंपॉर्टेंट बात बोली गई हो, जैसे के नजीब को यूएपीए के लिए जाना जाता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इसने बात बोली। लक्ष्मीबाई चंद्रागी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस था। उसके बाद ऐसे डिसीजन जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी किसी पर्टिकुलर प्रोविजन की यहाँ पे चैलेंज कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए अभी आर्टिकल 370 के ऊपर आपका पूरा एक रेफरेंस चल रहा है। उसके अलावा आपका विवेक नारायण वाला जो मिश्रा वाला जो केस है उसमें क्या आपका जो आपका आर्टिकल जो अभी डिमोनेटाइजेशन हुआ था उसके ऊपर पूरा वो डिसीजन आया। तो इस तरीके के जो जजमेंट्स हैं उनको आपको देख के चलना है। तो ये आपके टाइप ऑफ केसेस है जो कि आप जब ढूंढने जा रहे हो लाइव लॉ पे या कहीं पे भी, आप ये समझ के चलिए कि इस टाइप के केसेस को आपको ध्यान रखना है कि इन टाइप के आपको पढ़ने हैं। अब इसके अंदर भी फिर आप जब बात करते हो कि आपको लैंडमार्क और रिसेंट केसेस के अंदर कैसे कैसे कौन कौन सी चीजें पढ़नी है, कौन कौन सी चीजें छोड़नी है, वो आप समझिए। लैंडमार्क केसेस वो केसेस हैं जिसमें के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, मतलब तीन से लेके पांच से लेके सात जजेस की बेंच है, वहां पे आपको समझ में आ जाएगा लैंडमार्क केस है। वहां पे आपको name of the case, quorum of the bench, important judgement, सब कुछ यहाँ पे पढ़ना है। लेकिन जो आपका रिसेंट केसेस है जो बेसिकली इस साल आए हैं या फिर एक साल पहले के आए हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन उनके अंदर बात बहुत ही इंपॉर्टेंट बोली गई है, उसके लिए आपको केवल नेम और कोरम याद करनी है, उसके अलावा आपको ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ लॉज जो इन्वॉल्व होते हैं वो आपको देख के चलने की भाई जो आप जैसे मान लो नवतेज सिंह जौहर का केस यहाँ पे मैं रेफर कर रहा हूँ तो थ्री सेवेंटी सेवन हो गया, आर्टिकल फोर्टीन नाइनटीन ट्वेंटी वन हो गया, उसकी पनिशमेंट क्या है, उनमें दिया क्या हुआ, ये सारी चीज़ें आपको इंटररिलेट करके जब आप पढ़ाई करते हो तो आपको देख के चलनी है। फिर उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट वो है वो है आपका पोर्शन रेशियो डिसिडेंडाई और ऑबिटर डिक्टा का। जैसे नवतेज सिंह जौहर में था कि भाई 370 को यहाँ पे इन्होंने रिपील किया और उन्होंने कहा कि ये जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, वायलेट करता फोर्टीन फिफ्टीन नाइनटीन ट्वेंटी वन को। तो ये आपको पता होना चाहिए जस्टिस मिश्रा ने क्या बोला, डी वाई चंद्रचूड़ ने क्या बोला, नरीमन ने क्या बोला, पूरा पता होना चाहिए। और ये काम होना चाहिए लैंडमार्क केसेस के लिए। रिसेंट केसेस के लिए क्या है कि आपको केवल जो कोर्ट ने मेन बात बोली है, रेशियो जो केवल बोला है, केवल उतना करना है, ऑबिटर पे आपको उतना जाने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। उसके बाद प्रिंसिपल डॉक्ट्रिन्स और जो जुरिस्प्रूडेंशियल एस्पेक्ट है केस का वो आपको देख के चलना है। जैसे नवतेज सिंह जौहर केस में मैंने एग्जांपल आपको दिया है, ये आप पूरा देख के चलिए। लेकिन जो रिसेंट केसेस है, रिसेंट केसेस में फिर मैं जैसी वैसी कहूंगा, रिसेंट केसेस के अंदर आपको ये सब चीजें करने की जरूरत नहीं है। केवल लॉ पढ़ लो, रेशियो डिसिडेंडाई देख लो, नेम देख लो केस का, बेंच का ध्यान रख लो थोड़ा बहुत अगर देख पा रहे हो तो, बाकी उसके अलावा कोई करने की जरूरत नहीं है।
इसके अलावा अगर मान लो आपको इसके अलावा कोई और डाउट है कि किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है इस एग्जाम के लिए, तो आप मुझे कमेंट्स में नीचे बता सकते हैं कि सर किस तरीके से कैसे क्या करना है। अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल्सो अगर आप बात करते हो उसके अलावा मॉक पेपर्स की, तो मेरी जो रिकमेंडेशन रहेगी वो ये है कि आप Sambhav Law के मॉक पेपर्स जरूर से ज्वाइन करिए, बिकॉज हम लोग जो एकदम लेटेस्ट पैटर्न आ रहा है उसके हिसाब से मॉक पेपर्स बना रहे हैं। बिना प्रैक्टिस के अगर आप एग्जाम देने का सोचो then that will be a very very bad idea. ये काम मत करना। आप अगर Preparation करने की सोच रहे हो तो आप आइए, हम लोग के पास 70 मॉक पेपर्स के साथ सब्जेक्ट वाइज मॉक पेपर्स भी पूरे आपके 50 रहते हैं। पहले जिस जिस सब्जेक्ट की आप तैयारी कर रहे हो उसके मॉक पेपर्स लगाओ, और तैयारी के जब आपका थोड़ा सा सब्जेक्ट वाइज होती चली जाए, 80-90% जब syllabus खत्म होना, जो मैंने कहा लास्ट का एक महीना 1 मंथ, उसके अंदर बैठ के ना हर दूसरे दिन एक मॉक पेपर लगाओ, मतलब 15 से 20 मॉक पेपर्स आपके आराम से हो जाएंगे। अगर आप थोड़ा ज्यादा लगा पा रहे हो तो आप कोशिश करो कि भाई 30 मॉक पेपर लगा लिया, हर दिन एक लगा लिया, और मॉक पेपर लगा के फिर उसको रिवाइज अच्छे से करो ताकि आपका जो रिवीजन है और फिर आपका जो लाकुना है कि किस सब्जेक्ट में भाई क्या छूटा, क्या मुझे और पढ़ने की जरूरत है जिससे मेरा स्कोर बढ़े, उस प्रोसेस में आप पूरा एक महीना प्रॉपरली लग के अपने स्कोर को धीमे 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 करके बढ़ाओगे तो फिर यहाँ पे भाई मजा आएगी कि आपने जो तैयारी करी है उसका आपको 100% फ्रूटफुल रिजल्ट यहाँ पे मिला। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज को लाइक और शेयर जरूर करिए। साथ ही में अगर आपको हमारे कोर्सेज में एनरोल करना है तो आप डेफिनेटली उसको चेकआउट कर सकते हैं। Apart from that I wish the very very best of luck for your future success. Bye.